Hi friends, welcome to my channel. आज हम ऐसी मशरूम की सब्जी बनाएँगे जिसके आगे मटन और चिकन सब फेल होगा। साथ ही साथ इसे बेहद आसान तरीके से बनाएँगे ताकि अगर कोई बिगनर भी बनाए तो उससे भी वो इतनी ही स्वादिष्ट बने। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 250 ग्राम मशरूम। जो बड़े मशरूम हैं इनको मैं हाफ हाफ कट कर लूँगी और जो छोटे हैं उन्हें बीच से यूं ही कट लगा दूँगी बस। इसे धुलने के लिए मैं गर्म पानी का इस्तेमाल करूँगी। तो एक भगोने में मैंने पानी गर्म होने को रखा है। इसमें मैं एक मिनट तक के लिए इसको बॉयल कर लूँगी ताकि इस पर जो भी गंदगी है वो अच्छे से निकल जाए। इस तरह से ये बहुत अच्छे से धुल जाते हैं। इसे पानी से अलग करते हुए मैं इस पर डालूँगी दो बड़े चम्मच दही, दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, एक बड़े चम्मच जीरा, एक चम्मच हल्दी, एक बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच गरम मसाला, एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर। साथ में डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी मिर्च जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, ये मैंने कलर के लिए डाला है। इसके बाद इसमें जाएगा स्वाद के अनुसार नमक। मुझे सब्जी में जितना नमक डालना है मैं सब इस समय ही डाल दूंगी। तो इस तरह से सभी को डालते हुए मिक्स करके मैं इसे ढक दूंगी आधे घंटे के लिए। तब तक आगे का प्रोसेस करते हैं। एक कुकर में डालेंगे तीन बड़े चम्मच तेल, दो तेज पत्ता, एक चम्मच जीरा, पंद्रह सोलह साबुत लहसुन की कलियाँ, तीन लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची का टुकड़ा। साथ में ये मैंने दो लहसुन डाला है जो कि ऑप्शनल है, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद हो तो डालें। और कभी लहसुन डाल के बनाया खाया ना हो तो एक बार खा के ट्राई करें, ये बहुत टेस्टी होते हैं। ये ब्राउन हो जाए तो इनमें डालें प्याज। लगभग मैंने पाँच मीडियम साइज़ के प्याज कट करके इसमें डाले हैं। इसे अच्छे से मुझे ब्राउन होने तक भूनना है तेज़ आंच पे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये ब्राउन हो चुका है। तो कुछ इस तरह से आपको प्याज को भून लेना है। इसके बाद मैं डालूंगी ये मशरूम जिनमें सभी मसालों को ऐड किया था। ये देखिए, और इसको डालते हुए मुझे कुछ भी ऐड नहीं करना है, पानी वगैरह कुछ भी नहीं। मैं इसे कुकर बंद करते हुए चार सीटी तक लो फ्लेम पे पकने दूंगी। ये मैंने चार सीटी तक लो फ्लेम पे पकाया है। कितने लजीज बन के तैयार हुए हैं, जिन्हें देखकर ही मुंह में पानी आ जाए। और इन्हें बनाना तो कितना आसान है, ये आपने देख ही लिया है। तो एक बार इस तरह आप बना के ज़रूर ट्राई करें, यकीन मानिए आप हर बार इसी तरह बनाएंगे। आपने अब तक जितनी भी मशरूम बनाई खाई होगी ये उससे बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं और बहुत ही आसान तरीके से बना है। साथ ही साथ हेल्थ को ध्यान में रखते हुए इसमें तेल की भी मात्रा बहुत कम डाली गई है। तो आप इस तरह से एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आ जाए तो मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.